सो welcome back दोस्तों, आ चुके एक और न्यू वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ 25,000 के बजट में आप कैसे एक gaming pc build कर सकते हो और उसके मैं कंपोनेंट्स आज आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना और वीडियो में जाने से पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए अगला वीडियो किस टॉपिक पे बनाऊँ। तो let's start the video. तो सबसे पहला कंपोनेंट जो हमारे बिल्ड में हमने लिया है वो है एमएसआई के तरफ से आने वाला एमएसआई का A three twenty M pro max motherboard. ये मदरबोर्ड आपको आराम से अमेज़ोन पे मिल जाएगा फोर थाउजेंड से फाइव थाउजेंड रुपीज़ के बीच में। और ये मदरबोर्ड की मैं बात करूँ तो ये मदरबोर्ड में आपको एक H D M I slot, दो U S B two point O के स्लॉट्स और दो U S B three point O के स्लॉट्स मिल जाएंगे आपको। और इसमें आप ऑडियो माइक भी कनेक्ट कर सकते हो। इसकी और बात करूँ तो इसमें आप राइजन के वन थाउजेंड लेके थ्री थाउजेंड के सीरीज़ तक आप आराम से सपोर्ट कर सकते हैं इसमें। और इसमें जो रैम स्लॉट्स है वो थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ तक सपोर्ट करते हैं। और इसमें आप रैम ओवरक्लॉक कर सकते हो पर प्रोसेसर जो है उसको ओवरक्लॉक नहीं कर सकते। तो अगर आपको प्रोसेसर ओवरक्लॉक मतलब सी पी यू जो होता है वो ओवरक्लॉक कराना है तो आप गीगाबाइट के तरफ जा सकते हो, गीगाबाइट का A three twenty M motherboard, या तो आप एसस के तरफ से आने वाला A three twenty M motherboard पे जा सकते हो। आपको तीनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप चेकआउट कर सकते हो। तो अगला जो कंपोनेंट हम लोग हमारे pc build में यूज़ करने वाले हैं वो है ए एम डी के तरफ से आने वाला ryzen 3 3200G, जो हमने पिछले बिल्ड में भी हमारे यूज़ किया था। ये बिल्ड में मैं राइजन का three twenty two hundred G use करने वाला था पर वो मार्केट में अवेलेबल नहीं था, इसीलिए मैंने राइजन का three thirty two hundred G use किया ये बिल्ड में। दोनों का प्राइस लगभग सेम ही है, तो आप मैं जब प्रीफर करता हूँ आप राइजन का three thirty two hundred G लो, वो आपको परफॉर्मेंस थोड़ी अच्छी देगा। ये प्रोसेसर की मैं बात करूँ तो ये आता है इनबिल्ट वेगा एट ग्राफिक्स के साथ, जिसके लिए आपको अलग से ग्राफिक कार्ड खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये GTA5 जैसे गेम्स आराम से sixty F P S support कर देगा सेवन ट्वेंटी पी लो सेटिंग्स पे, और one zero eight zero P आपको लो सेटिंग्स पे खेलना हो तो ये भी आराम से करवा देगा, बस आपको एफ पी एस में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और इसका भी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप वहाँ जाके भी चेकआउट कर सकते हो। तो थर्ड कंपोनेंट जो हमारे pc build में हम लोग लेने वाले हैं वो एक्सपीजी के तरफ से आने वाला गैमेक्स डी थर्टी, जो हमारे पिछले बिल्ड में भी हमने लिया था। ये एक बजट गेमर के लिए बहुत ही सही रैम रहेगा, क्योंकि ये थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ के फ्रीक्वेंसी पे आता है और ओवरक्लॉक भी हो जाता है आराम से। आप इसको एम एस आई का जो मैंने मदरबोर्ड आपको बताया उस पर ओवरक्लॉक कर सकते हो और इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ा सकते हो, तो आपको अच्छा एफ पी एस बूस्ट मिलेगा। और मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा होता है तो आप कॉर्सेर के तरफ जा सकते हो। कॉर्सेर का मैंने आपको जो रैम बताया पिछले वीडियो में, आप वहाँ जाके देख सकते हो अगर आपका थर्टी के तक बजट बढ़ सकता है तो।
और सब कंपोनेंट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इंक्लूडिंग मॉनिटर और कीबोर्ड, तो आप वहां जाके परचेस कर सकते हो। तो जो फोर्थ कंपोनेंट हम लोग यूज़ करने वाले हैं हमारे पीसी बिल्ड में, वो डब्ल्यू डी ग्रीन के तरफ से आने वाला M dot two S S D है। जो एम डॉट टू की मैं बात कर रहा हूँ वो केस वाला एस एस डी नहीं है, ये एम डॉट टू स्लॉट आपको आपके मदरबोर्ड में मिल जाएगा, आपको वहाँ जाके लगा देने का है इसको और वहाँ पे लॉक कर देना है। और इसकी जो रीडिंग स्पीड मैं आपको बताऊँ तो है इसकी रीडिंग स्पीड 545 एम बी पर सेकेंड की इसकी रीडिंग स्पीड है। और इससे बूट भी बहुत जल्दी हो जाएगा आपका कंप्यूटर। तो मैं आपको रिकमेंड जैसे पिछले वीडियो में भी किया था कि आप इसमें अपना ऑपरेटिंग सिस्टम ही डाल के रखना, गेम्स कुछ भी इसमें मत डाल के रखना। गेम्स अगर आपको डालना है तो आप अलग से सीगेट बैराकुडा का आने वाला वन टी बी का हार्ड डिस्क आप ले सकते हो, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया, आप वहाँ जाके भी चेकआउट कर सकते हो। तो अगर आपका बजट थोड़ा बढ़ सकता है तो आप वहाँ जाके भी एक वन टी बी का हार्ड डिस्क ले सकते हो। और इसका जो एस एस डी मैंने आपको बताया उसका भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो जो अगला कंपोनेंट हम लोग यूज़ करने वाले हैं वो है पावर सप्लाई, जो जेब्रोनिक्स के तरफ से आता है। और ये पावर सप्लाई आपको अपने कैबिनेट में लगाना है और ये 450 वाट इनफ है आपके एम एस आई मदरबोर्ड के पावर सप्लाई के लिए, आपका बहुत ही इनफ रहेगा। आराम से ये बिना हीट के सब काम कर देगा ये आपका। और अगर आपको सिर्फ पीसी बिल्ड आपको सिर्फ ऑफिस वर्क के लिए बनाना है तो भी आपके लिए ये बेस्ट रहेगा, और गेमिंग के लिए भी ये बेस्ट रहेगा अगर आप बजट गेमर हो तो। इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाके आप परचेस कर सकते हो। मैं इसके लिए आपको बोल रहा हूँ क्योंकि अभी इसके प्राइसेस बहुत कम है, तो आप वहाँ जाके परचेस कर सकते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके आप सब्सक्राइब कर दीजिए, फिर वीडियो को लाइक कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि कोई भी मैं पीसी बिल्ड की वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे पहले मिल जाए। और कमेंट कीजिए अगला वीडियो कौन सी टॉपिक पे बनाऊँ, तो वो टॉपिक पे आपको वीडियो मिल जाएगा। तो जो अगला कंपोनेंट हमारे पास बचा है वो है कैबिनेट। और इस बार जो मैंने कैबिनेट लिया है वो भी एंटी स्पोर्ट्स के तरफ से आने वाला 130G। और पिछले बार जो मैंने एंटी स्पोर्ट्स के तरफ से लिया था वो आपको थोड़ा बजट ज़्यादा होगा तो आप ले सकते हो। दोनों में आरजीबी तो है, पर जो मैंने आपको ये बिल्ड में बताया है आइस वन थर्टी ए जी, तो आप उसमें आपको पीछे कूलर मिलेगा, उसमें आरजीबी आपको नहीं देखने मिलेगा। आप एक्सटर्नल जो भी अलग से आप लगा सकते हो आरजीबी कूलर, वो आपको अमेज़ोन पे थ्री हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा, आपको वो लगा सकते हो अगर आपका बजट है उतना तो, या तो आप उतने में भी चला सकते हो। और ये इसमें आपको आराम से यूएसबी के सब पोर्ट्स मिल जाएंगे, आपको आरजीबी का बटन मिल जाएगा, आप उससे आपका आरजीबी स्ट्रिप को आप कंट्रोल कर सकते हो। और आगे आप बहुत कुछ इसमें लगा सकते हो, आपको अपग्रेड भी कर सकते हो। ये जो भी बिल्ड मैंने आपको अभी बताया आप उसको अपग्रेड कर सकते हो, आप मदरबोर्ड सब चेंज कर सकते हो आप। तो ये बिल्ड में इतना ही। और ये बिल्ड में एक और हम बात भूल गए, हमारा जो वाईफाई है वो आप नहीं ले सकते, आपको वाईफाई इनबिल्ट नहीं मिलेगा ये बिल्ड में, अब उसको आपके लिए अलग से आपको वाईफाई लगाना पड़ेगा। तो जो वाईफाई कार्ड मैं आपको बताने वाला हूँ वो टीपी लिंक के तरफ से आता है वाईफाई एडाप्टर। आप जाके सर्च कर सकते हैं, अमेज़न पे आपको मिल जाएगा। अगर सर्च नहीं करना है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वो आप परचेस कर सकते हो। 150 फिफ्टी तक की स्पीड देता है वो। पीसीआई स्लॉट आपके मदरबोर्ड पे लिखा होगा, आपको वहाँ लगा देना है। आप यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस देख सकते हो उसके, तो वहाँ जाके भी आप पीसी बिल्ड कर सकते हो। तो जो कंपोनेंट हमारा लास्ट बचे हुए है वो है मॉनिटर और कीबोर्ड। तो जो मॉनिटर हमने लिया है वो है एसर की तरफ से आने वाला नाइट्रो, और ये आपको कम करीब टेन थाउजेंड के आसपास मिल जाएगा। अगर आपका बजट बाद में बढ़ता है कभी तो आप ले सकते हो। ये सेवेंटी फाइव हर्ट्ज़ का मॉनिटर है, आपको आराम से ये मॉनिटर में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आप ले सकते हो ये मॉनिटर। और जो कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो हमने लिया है वो जेब्रोनिक्स की तरफ से आने वाला जेब कॉम्बो है, आप वो भी ले सकते हो। दोनों आरजीबी है तो आप ले सकते हो अगर आपका बजट है उतना तो। या तो आप, मैं प्रीफर करता हूँ अगर आपके पास पुराना कोई मॉनिटर हो तो आप उसमें लगा के चलाइए, बाद में आपका जब बढ़ता है बजट तो आप ले सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, ये वीडियो में इतना पीसी बिल्ड हमारा ख़त्म होता है। और अगला कौन सा पीसी बिल्ड कितने रुपए का आपका चाहिए तो आप बता देना, तो मैं उस हिसाब से वीडियो बना दूंगा। तो चलता हूँ मैं अभी दोस्तों, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।